हेलो प्रेंज आप सभी को हमारे तरफ से हैपी दिपावली आप लोग कैसे हैं उमीद करते हैं अच्छे होंगे दिपावली का अनंद उठा रहे होंगे हम भी उठा रहे हैं देखिए मेरे यहां दिया जल गया हुआ है हम जला दिये हैं वीडियो में यहां तक बने रहें और चलते हैं कीचेन में क्या क्या बना है यह सभी आप लोग के बीच सेयर करेंगे कैसा लगे वो कमेंट में जरूर बताईए और लाइक सिस्क्राइब जरूर कीजिएगा चलिए हमारे साथ जूरे रहे दिखलाते हैं रंगोली रंगोली जो बनाई हैं कैसा बना है continuous का तरह मुझे आया उसी तरह हम बना दिए और कैसा लगा आप को मेरा रंगोली कमेंट में जरूर लिके बताईए और देखिए मेरी बेटी है इसानी हेलो करो इधर मेरा बाबू है इसान हेलो करो देख लीजिए इधर चारो तरफ दिया ही दिया है पुरा जगमक जगमक कर रहा है देखिए मेरा बहुआ लोग चुर चुरी जला रहा है और इधर भी देखिए फ्रेंट्स मेरे पती देव जी है जो रंगोली में दीप जला रहे हैं के देखिए हैपी दी पवलिए देख लिजिए और चलते हैं कि और चलते हैं अब कीचन के तरफ रेशिपी दिखलाते हैं आप लोग को जो क्या क्या बना है और क्या-क्या बाकी रह गया हुआ बनाने के लिए वीडियो में एन तक बने रहें देखिए फ्रेंट्स आ गया कीचन में और पकौरा बनाने के लिए बेशन का बैटर तयार करना है इसके लिए हम बेशन और मसाला ले लिए है इसी में हल्ली मसाला जितना मसाला होता है उस डला हुआ है इसको हम पानी से घोल करके तयार कर लेंगे सोरी आज हम छोटा-छोटा वीडियो बना रहे हैं सोट में जो थोड़ा समय में कम समय में हर एक वीडियो हम दिखा सके आप लोग को बीच तो इसलिए आप वीडियो में बने रहें हम इसको तयार करके आपको दिख लाएंगे इधर मेरा पकोरा बनाने के लिए गोवी कट के तयार है इधर दाल का पूरी बनाएंगे चना का दाल का इधर मेरा चाबल बन गया हुआ है चप बनाने के लिए मसाला तयारी किये हुए है और इधर आलू गोवी मदर का सब्जी हम इधर दाल मेरा बनाव है तरका लगाना है लिए हो गया हुआ है सब्थिख इतना सारा खाना बन गया हुआ है अब और चलते हैं आटा पहले लगा लेते हैं पूरी बनाने लिए और फिर बेटर तयार करके पकड़ा बनाएंगे तो वीडियो आप लोगो हम थोड़ा काम निप्टा लेंगे प्रेंज लाइट गया और इधर दीप जला मेरा पकॉरा बनने के लिए इधर कटके तयार है लोकी है बैगन केला प्याज और आलू इधर पकॉरा बनने के लिए गोवी का प्याज मिच्ची कटके रखे हुए है इधर मेरा बैटर तयार है इधर मेरा तेल गर्म हो रहा है प्रेगन का डाल दिये ये आलू का है लोखी का है प्याज का है एक बार में चार पकोरा तयार कर रहे हैं दिखिए एक बार में धेर सारा पकोरा तयार कर रहे हैं एक के करके इसी तरह हम पलक देंगे ताकि नीचे से भी क्रेस्पी हो जाए एकदम धीमी आंच पर करना है ताकि ये क्रेश्पी रहे और अच्छा से पके भी देखिए फ्रेंज्स ये मेरे छोटे देवार जी है आज दी पाभी में आए हैं सहर से देखिए है ना क्यूट साधी कामी के लिए तयार है नाइए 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 सर्मा के भाग गए हम इस और हर एक चीज का पकोड़ा हो गया है एक ही साथ तयार इसको हम निकालेंगे धीरे धीरे निकाल ले रहे हैं देखिए दूसरा अलोट इसमें डाल दीय theor इसमें चुप भी बना रहे हैं उदर खाने के लिए सभी लोग बैठे हुए हैं सिर्ट पकौड़ा खाएंगे इसल यही से नहीं दिखा पाए आप लोग को वीडियो हों, देखिए मेरा चाप हो गया है तयार, इसको निकाल लेंगे, देखिए फ्रेंट्स हम यही कराई चढ़ा दियें जिसमें पकरा चाने हुए थे, इधर मेरा दाल का पुरी हो गया हुआ है इसको भी बना लेंगे, देखि कि अम तरह से सारी पुरी हम बना करके रख लेते हैं, देखिए सारे पुरी खिल गए हैं अच्छे से, देखिए देखिए फ्रेंट्स मेरा पुरी बन के हो गया है तयार, डाल का पुरी है, सारा पुरी बन गया, अब चलते हैं पकोरा बनाने और देखिए फ्रेंट्स एक सैतान बच्चा है ये देखिए छोटा वाला फटका छोड रहा है देखिए यहाँ भाग के चलाया ये छोटा सा सैतान बच्चा फटका जला करके मेरे ऊपर ठेक दिया देखिए एक छोटा सा बच्चा है मेरे पति देव जी इनको भी डॉर लगता है फटाका से देखिए फटाका छोड़ रहा है बच्चा पाटी मेरा दिपावली का ठाली तयार है इधर पूरी सब्जी कई परकार का पकोरा है पापर है डाल है खीर है यह सब बनके हो गया है ठाली सर कैसा बना है जरूर बताईएगा और लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि नहीं ने वीडियो आप लोग के बीच शेयर कर सके एक बार फिर से आप लोग को मेरे तरफ से हैपी दिपावली देखिए फ्रेंट्स मेरा दिपावली के अपसर पर ठाली है बनका तयार और आगे आप लोग भी खाईए और मज़ें ठाईए एक बार फिर से मेरे तरफ से हैपी दिपावली